नमस्कार दोस्तों हमें आई यह तो आज का तो दिन स्टार्ट हुआ और एंड हो गया मतलब कुछ दे वर नथिंग दिए और निफ्टिक यह अगर बात करें तो कोई ट्रेड ही नहीं है इसमें कोई ट्रेड निकल भी नहीं रहा है और ऑप्शन के प्रेमियोंस भी इतने इत इतने वीक है कोई मुवमेंट ही नहीं आप देखिए एड़ द मनी है 15700 का जो पूट है 30 रुपया इंद मनी है यह उसके बाद भी आपको सिर्फ 100 रुपय में मिल रहा है यह सब मई के मैने के पहले या दोजार इकीस में जैनवरी से एप्रिल एंड में स्टार्टिंग तक यह 180 रुपय तक की पूट मिलते रहे एड़ द मनी के और कॉल यह दिखिए आपको क्या हलत है आज इदर तो अन्लेस वाइल कोई मूव आए इंडेक्स में तो आप्शन में कोई ट्रेडी नहीं निकल रहा है इंपोर्टेंट चीज़ अभी हम लोग को निफ्टिक यागर बात करें जो भी निफ्टिक गिरने का इंतजार कर रहे हैं उनको क्या अबजब करना है कि प्रिवियस डे का जो लो है ना वो ब्रीच होना जरूरी है ट्रेडिंग डे के दिन इसा आज का ट्रेडिंग डे था 622 का आज का लो है उसके एक दिन पहले का लो था 621, 611 तो कोई चांस ही नहीं है मार्केट गिरने का सेम तिंग अभी जब मंडे को ट्रेडिंग स्टार्ट होगा तो आपको 622 का लेवल देखना है जब तक यह तुटता नहीं है और उसके नीचे कंविंसिंग 15-15 मिनिट के चार्ट पे उसके नीचे जब तक क्लोज नहीं आता है अब तक कोई चांस ही नहीं है निफ्टी गिरने का और अप साइड में इसका कोई लेवल है नहीं यह कोई भी लेवल दिखा सकता है 1500 भी और 16,000 भी और स्टॉक्स की अगर बात करें सब आपस में एक दूसरे को काट अब बैंक निफ्टी देखिए आज थोड़ा सा वीक ता साथ दिन सो पॉइंट क्योंकि उसके पीछे रीजन यह है कि आपके HDFC बैंक, ICICI, फिर आपका HBI, Axis, बड़े-बड़े स्टॉक जो है सब घी रहे हैं और निफ्टी के अंदर बात करें तो बैंक वीक थे आफ्ट लारसन आज अब था और रिलाइंस जो है हो स्लाइट्री डाउन था वन परसेंट तो HDFC लिमिटेड हम लोग स्टॉक पर बात करते हैं अभी HDFC लिमिटेड का फोर अवरली चार्ट है यह देखिए कितने बार यहां से मार्क आया है 26.17 और फिर वहां से गिरता भी अच्छा रुपय गिरता है यह देखिए है 26.27 यह फोर अवरली चार्ट है 9.15 एम को स्टार्ट हुआ 29 एपरिल को 26.27 का इसका हाई है और आज का आप हाई देखिए यहां उपर आप देख सकते हैं 26.26 बरबर 26.27 जो है वहां पर यह रुखा है और उसके बाद स्लाइटली से साथ पॉइंट नीचे बन दिया है तो यह 26.27 जो है यह एक ब्रेक आउट जैसा लेवल है इसके उपर यह अगर यह चले आता है तो फिर इसका भी कोई अपसाइड लिमिट है नहीं सब्सक्राइब की बात हो रही है और अगर यहां पर रुखता है तो फिर यह एक शॉर्ट केंडिडेट बन जाता है विदे स्टॉप लॉस ऑफ 26.27 यह एक इंपॉरेंट है फिर हम लोग जाते हैं लारसन पे लारसन देखिए यह प्रीवियस वीक का क्लोज है शेवेंटी सब्सक्राइब का 1478 उसके ओपर यह कमपरडेबल है एक दम आज का भी इसका क्लोज है थर्टी सेवन का और फॉर्टी सेवन का इसका हाई है अब लारसन में एक चीज़ देखी कही है कि यह कुरूड ऑईल जो है उसके साथ मूव हो रहा है रिजर इसके बीचे यह है कि यह लारसन आज़ा टो डवेसिस मुव होता है दो ही चीजों के वज़े से तो कोई इसको ऑडर बुक में कोई इज़ाफा होता है कोई नया ओर अज़र मिलता है उसका अपडेट आता है कि लारसन है सीकीवरड टू थाउजन, फाउजन, टेन थाउजन करोड वर्डर तब चलता है यह आफिर डिसल्ड के बाद चलता है तो अभी इसमें रिसेंट अबडे यह है कि जो सब्मरीन का 45, 46,000 करोड का जो टेंडर गवर्मेंट ने ओके किया है उसमें लार्शन एंटूब्रो ने टाइप किया है मास्गाव डॉक लिमिटेट के साथ में और उन लोग बीडिंग करने वाले हैं तो वह एक न्यूस पर यह स्टॉक चला है और अगर आप कुड़ोईल की बात करें तो यह इसमें एक हाइड्रोकर्वन का इनका बिजनेस है जो रिफाइनरी और ऑइल रिलेटेट जो भी इंफ्रस्ट्रक्चर होता है उसमें इन लोग पार्टिसिपेट करते हैं कुड़ोईल की सबसे यह स्टॉक मूव हुआ है पिछला कुछ हफ्तों में तो जैसा यहां पर कुड़ोईल टॉप आउट हुआ और यहां से गीरा तो लारसन भी गीरा है तेरा सो के आसपास आ गया था जैसा कुड़ोईल यहां से भागा है चार जार नौसो से पाच जार असी तो यह भी जो है लारसन भी आपका पंदरा सो के ऊपर चला गया है बिकॉज आफ हाइडरो कार्बन बिजनेस इन लोग का काफी सालों से है जो इनिशेली काफी स्ट्रगल कर रहा था लेकिन लास्ट थी-फोर यह से काफी अच्छा चल रहा है तो गल्फ में इन लोग को बहुत अच्छे ओडर्स मिलते हैं अगर कुड़ आइल प्राइस और विन का खबर नहीं है और इसल्ट नहीं है डिविडेंट का खबर नहीं है तो कुड़ जो है हमारी साब से टॉप जैसा हो गया है ऐसा हमको लग रहा है तो ऑन डाट बेसिज लारसन जो है इसको शॉट करने का हम लोग आज हिम्मत किया है तो इसमें अगर आपको लेव 1565 का तो इसके उपर अगर चले जाता है यह 12 मार्च को बना था तो यह आपका ट्रेड खतम हो गया है शॉट का सो यह हम लोग का ट्रेड है HDFC लिमिटेड का आपको बता दिया गया था 26-27 का एक लेवल है मेक और ब्रेक उसके उपर चले जाता है तो फ्रेश लाइफ हाया जाएगा और लारसन का 156 1565 हम लोग एक बार फिल से वह लेवल देख लेते हैं 1565 यह दो ट्रेड्स है जो मेक और ब्रेक बाइनरी टाइप के ट्रेड है इस पार या उस पार वाले जो जिनको शॉट साइड में जिनका बाइस है वो 1565 का स्टॉप लोस से नारसन शॉट कर सकते है और 26-27 की स्टॉप लोस से एस्टॉट कर सकते हैं जिनका लॉंग्साइड का बाइस है वो यह लेवल्स का ब्रेक आुट करके उसके बाद लॉंग कर सकते हैं तो यह जबड़्यास तरीकी से कर बात कहे हैं आज पहला दिन है 10 जुन्त के एकस्पाय रिका फ्राइड़ है आज इसमें आप बैंक निफ्टी देखिए है बहुत ही ज्यादा ओवर सोल यह दिख रहा है इसका PCR जो है अचानक से सब गायब हो गए है पूट राइडर और कॉल राइडर बढ़े है उसके गलत जाने का क्योंकि यह अल्रेडी ओवर सोल्ड है तो बहले ही वो ट्रेड आपका आपको जबर जस्त कमा के नहीं दे लेकिन गलत जाने का चांसे बहुत कम है तो हो सकता है आप जहां पे खड़ी दे कॉल अप्शन या बैंक निफ्टी फूचर वो उसी के आसपास आपक से बहुत कम है तो बैंक निफ्टी बेस्ट ऑन दी पीसीर रहना दिसस लुक्स एक्टेमली स्ट्रॉंग और निफ्टी जस्ट ओके टाइप्स क्योंकि 1.22 प्रिविस क्लोस था वह इसाब से 1.30 के ऊपर इसको ओवर बॉट संज़े आता है तो निफ्टी में भी स्कोप है मैंक निफ्टी में भी स्कोप है और ग्लोबल पैरामिटर्स के अगर बात करें तो यूएस में डेटा आया है नॉन फर्म पेरोल का वो फर्स्ट थर्स्डे आव एवरी मन्त आता है और अनिंप्लॉइमेंट का डेटा आया है और सब यहां च्छे बज़े जो आया है 18 तो डेटा हां यहां पर सोरी हां तो 5.8 परसेंट आया है अनिंप्लॉइमेंट जो प्रीबियस फिगर था 6.1 और कंसेंसर एस्टी में ता 5.9 तो अच्छा ही आया है सब डेटा अच्छा ही आया है तो डाउ जो है इट इस चेलिब्रेटिंग आपका एच्छ निफ्टी जो है पैरामीटर बे मतलब का है लेकिन उसमें भी आपको जबज़र तेजी दिख रही है और एच्छ निफ्टी के अगर बात करें तो यह फ्रेश लाइफ हाए ही है यह देखिए 789 का इसका थोड़ अब पर इसका कोई लेवल है नहीं इंडेक्स का यह कोई भी लेवल दिखा सकता है यह 16 आजार कुछ भी 17 आजार कोई भी लेवल दिखा सकता है कि यह एक इंपोर्टन जो आप ध्यान रखिए ग्लोबल मार्केट जो है वो गिरने को रेडी नहीं है जैसा कल कॉपर साड़े तीन परसेंट गिरा था तो आज दिर परसेंट आप है क्रूड आइल जो है को कॉपर के साथ ही भागा था लेकिन उसमें इंट्राडे सेलिंग आ गया है आप चार्ट देख सकते हैं देखिए डव्लू टी आए का देखिए सेलिंग आ गया ओपर से को कॉपर देखिया है वो स्ट्रेंद मेंटेन करके रखा है और यह जो डॉलर इंडेक्स कल भागा था 0.7 परसेंट तो यह 0.45 परसेंट आज फिर से गिर गया है और बॉर्ण यह जो कल अल्मोस्ट धाई परसेंट अप थे वह साढ़े चार परसेंट और टू यह तो आठाट परसेंट गिर गया है तो यह डेटा जो है इस पैरामेटर्स जो ग्लोबल पैरामेटर्स हम लोग देखते आ रहा है यह फटा-फट जो है पल्टी मार देते है ग्रीन का रेड रेड का ग्रीन हो जाते हैं लेकिन आपका जो स्टॉक मार्केट है उसका एक ही डायरेक्शन है वह है अप यह चीज़ आप धह में रखिए तो निफ्टी में या बैंक निफ्टी में आप कोई भी अगर ऑप्शन खरीते हैं उसमें मूव आये उसमें आपक वोलाटेलिटी जो विक्स है वह बहुत ज्यादा लो है देखिए आप 15 पर खेल रहा है 15-16 पर विक्स और इसका लो भी मेरे ख्याल से कली था 14 का लो था नेसे सिऑ और सिर सेंप अभी मिफ्स देखिए अम सोल आके तो जब विक्स लो होता है तो वोलाटेलिटी बहुत कम होती है और वोलाटेलिटी कम होती है वोलाटेलिटी कम होती है तो ओपशन ज्यादा découvrir नीफिो में बैंक निफ्टी में मूव आ जाएगा लेकिन ऑप्शन में आपको कमानी नहीं मिलेगा unless there is a wild move so this thing you should keep in mind that if you trade in निफ्टी और बैंक निफ्टी even stocks जो major stocks है बारा स्टॉक्स भी सब ठंडे पड़े हुए है उसमें movement ही निफ्टी के जो बाहर के stocks है उसमें जो है धमाल होते जा रहा है अभी आप देखिए RBI पॉलीसे के बाद बैंक निफ्टी गिर गया साड़े 300 पॉइंट लेकिन housing finance company सब चल गए आपका PNB housing फिर आपका India Bulls housing 15-15% LIC housing 77-88% फिर आपका वह मदर संसुमी भारत फोर्ज यह मुथ्थूट finance तो निफ्टी के बाहर जो है वह काफी धमाल हो रहा है आपके mid cap में next 50, next 50, next 50, nifty mid cap, small cap और major निफ्टी में जो बारा स्टॉक से जो निफ्टी चलाते है इसको छोड़के बाकी जगध हमाल हो रहा है बजाश फिन सब देखिया लाइफ हाय हो गया है टाटा मोटर देखिये टाटा मोटर का UK का फिकर आया है, JLR का जो अच्छा खासा फिकर आया है कुछ 7800 का उनका वॉल्यूम सेल्स है वर्सिस 1000 संथिं लास्ट यर कुछ 8000 से कुछ 7000 का डिकलाइब आया है कुछ 8900 पॉंट का डिकलाइब और लार्सन जो है अभी भागा है तो कभी डिलाइन चलता है कभी लार्सन चलता है और उसको काउंटर कर देते हैं यह बाकी के स्टॉक्स HDFC बैंक, ICICI, SBI, XS, कभी Infosys गिरता है कभी TCS गिरता है तो यह सब जो 12 स्टॉक्स हैं मेजर, HOL और Airtail यह लोग सब आपस में दूसरे को काट रहे हैं तो Nifty में आपको ट्रेड ही नहीं मिल रहा है तो इम्पोर्णन चीज यही आपको जहां में रखना है कि निफ्टी में अगर आप ट्रेड करते हैं यह अभी शिक्स्त वीक है पांच हफता निकल गया है मई का यह जून का पहला हफता है छे हफता हो गया है यहां पर ऑप्शन प्रिमियम पुरे डेढ है और निफ्टी म का है वह एक तरीका भी बचा हुआ है तो यह चीज आप इंपोर्टन धान में रखिए तो अमने दो स्टॉक का बात किया है और बैंक निफ्टी का तो मैंक निफ्टी एस पर पीसीर इस एक्स्ट्रीमिली एक्स्ट्रीमिली ओवर सोट वाइल लार्शन एन टूब्रो एंड HDFC Limited, they are standing at the point of inflection, point of inflection मतलब वो point से जबर्जस तरीके से move आता है अप या डाउन, तो वो हमको देखना है अप या डाउन कौन सा move आता है, so 26, 26 for 26, 27 का लेवल for HDFC Limited, 15, 65 का लेवल for Larson and 2BRO and bank nifty में अगर आपको call option लेना है, इसमें भी बहुत सस्ते चल रहे हैं सब, options, तो 35, 300 का, देखिए आप साठी 400 का option है, so monday को अगर ये flat खुलता है, तो ये आपको 300, 300 में मिल जाएगा, क्योंकि melt हो जाएगा वो, due to time decay, so bank nifty में एक long का trade बनता है, और ये 2 stocks में, depending on what your bias is, Larson and HDFC Limited, वो एक long और short, दो नो type के trade बनते हैं, with specific levels as stop loss, right, so thank you very much and happy trading for the next week.